और जिनको फेफड़ों की समस्या रहती है तो उन्हें खजूर कल्प कराते हैं। खजूर खिलाया, सुबह भी, दोपहर भी, शाम खजूर कल्प या चने का कल्प, सूखे भुने हुए चने का कल्प कराया। इसी प्रकार अलग अलग औषधियों का कल्प कराते हैं कि बाकी चीज़ें बंद, केवल वही दी जाएँगी जो स्वास्थ्य के लिए ठीक है। और एक ही चीज़, सुबह भी, दोपहर भी, शाम भी, तीन दिन हमारा कल्प चला लौकी का और तुरंत ठीक होता है। डायबिटीज़ में खीरा, करेला, टमाटर का जूस, इसका कल्प कराया, सुबह भी, दोपहर भी, शाम को भी। या जामुन का कल्प कराया, जामुन, जाम्ब, सुबह, दोपहर, शाम। कल्प की तो बता रहा हूँ, कल्प यानी कि तीनों टाइम वही लिया। वैसे तो औषधि हम एक टाइम लेते हैं कि खीरा, करेला, टमाटर जो सुबह, कल्प यानी कि उसके अलावा कुछ लिया ही नहीं। ठीक है, क्लियर? उसके अलावा कुछ लिया ही नहीं, वही चीज़ ली हमने। जामुन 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 जामुन, तीन दिन तक पक गए खा खा के, शरीर में उसके अलावा कुछ पहुँचाया ही नहीं। ठीक, उससे कितना भी क्रॉनिक डिज़ीज़ हो, तुरंत एक दिन में आराम, जो ठीक ही नहीं हो रहा है, शरीर रिस्पॉन्स ही नहीं कर रहा है। हाँ, कई बार क्या होता है कि किसी किसी का शरीर इतना ढीठ हो जाता है कि लाभ ही नहीं हो रहा है औषधियों से, तो कल्प कराने से तुरंत लाभ पता चल जाता है, हो जाता है। हाँ, हो जाता है। तो ये हमारे ऋषि मुनियों ने जो बताया है ना, वो बिना साइड इफ़ेक्ट की चीज़ बताई है, लाभ ही लाभ, हानि कोई नहीं। लेकिन ये जो एलोपैथी है, जिसका जन्म अभी सत्तर अस्सी सालों में ही हुआ है, उसके पहले तो नहीं थी भारत में और कहीं भी नहीं थी, और अभी तक उसमें फिर अपग्रेडेशन, उसके साइड इफेक्ट्स अभी भी बरकरार हैं, आगे भी बरकरार रहेंगे, तो उससे हमें बचना चाहिए। ये शरीर हमारा नेचुरल है, नेचर है, इसे नेचुरली ठीक करना चाहिए नेचर के द्वारा। तो ये कल्प, इसी प्रकार वात रोगों में ये बताया हमने, फिर अपने रिसर्च करके और फिर वटियाँ निकाली गई हैं परम पूज्य स्वामी जी महाराज जी के द्वारा। ऑर्थोग्रिट है, पीड़ानिल गोल्ड है, पीड़ांतक क्वाथ है, ये ग्रिट नाम की सीरीज। हाँ, परहेज बहुत जरूरी है। अच्छी चीज ले ना ले, बुरी चीज नहीं जानी चाहिए। हाँ, और अगर बुरी चीज जा रही है तो फिर अच्छी चीज कितनी भी लें, उसका कोई फर्क नहीं पड़ना है।
और फिर अगर बुरी चीज छोड़ दी तो अपने आप ठीक हो जाएंगे बिना औषधि के। तो वात रोगों में फिर वात बढ़ाने वाली चीज नहीं लेनी चाहिए। अगर पहले से ही जोड़ों में दर्द है और फिर वो वात बढ़ाने वाली चीज ले रहा है, आलू, बैंगन, गोभी, चना खा रहा है, बादी चीज या खट्टी चीज या ठंडी चीज, तो वात कभी कम नहीं होगा, जोड़ों का दर्द कभी कम नहीं होगा, भयंकर बढ़ेगा, सो नहीं पाएगा दर्द के मारे। उसे तो हमें वैराग्य लेना होगा उस आहार से। और जिनको पित्त बहुत बनता है तो फिर तली भुनी चीज से वैराग्य लेना है, मिर्च मसाले से, गरिष्ठ आहार से, क्योंकि फिर लीवर ठीक नहीं होगा। अगर वही चीज हमने लिया तो फिर कितना भी हम लीवोग्रिट खाएं, सर्वकल्प काढ़ा पिएं, पुनर्नवा खाएं, कोई फर्क नहीं पड़ना है। परहेज is the first thing. हाँ, परहेज सबसे बड़ी चीज़ है, सबसे बेसिक चीज़ है, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है। तो योग ग्राम में इसलिए भी सबसे ज़्यादा लाभ होता है कि बुरी चीज़ें तो बंद हो जाती हैं एकदम। भले ही कितनी बुरी आदत उसको घर में लगी हो खाने पीने की, शराब की, मांसाहार की, खैनी की, तंबाकू की, चाय कॉफ़ी की, चिप्स पापड़ की, समोसे की, वहाँ तो आके नहीं मिलता है कुछ भी, सब बंद, एक हफ्ते दस दिन जितना भी रहता है, तो अपने आप लाइन पे आने लगता है। हाँ, नहीं लाइन पे आदमी खुद ही नहीं आता है, फिर कहता है मेरे को ये बीमारी है वो बीमारी है, फिर लाखों खर्चा कर देता है, करोड़ों खर्चा कर देता है। पैसे से स्वास्थ्य नहीं आता है, स्वास्थ्य आता है ज्ञान से। अगर ज्ञान है और ज्ञान के अनुसार हम आचरण कर रहे हैं तो हम स्वस्थ हैं ही। बुरे होने के लिए प्रयास करना पड़ता है, रोगी होने के लिए, स्वस्थ होने के लिए कोई बुरे प्रयास नहीं करने होते, बस छोड़ना होता है, बाकी हम स्वस्थ हैं। तो इसी प्रकार फिर पित्त के रोग भी ठीक हो जाते हैं जब हम एल्कलाइन चीज़ें लेते हैं, अम्लीय चीज़ें छोड़ देते हैं। अम्लीय चीज़ें जैसे कि पैकेज्ड फूड हैं, कोल्ड ड्रिंक्स हैं, मैदा है, रिफाइंड का तला बोना चीज़ है, एसिडिक हो जाती हैं। एल्कलाइन लेते हैं, सब्जी हैं, सब्जियों का रस है, क्षारीय चीज़ें लेते हैं ना, पानी पीते हैं, लौकी का जूस लेते हैं, वीट ग्रास गेहूं के ज्वारे का रस लेते हैं, एलोवेरा लेते हैं, सौंफ का पानी लेते हैं, ठीक, एसिडिटी ठीक। वमन करते हैं, कुंजल क्रिया करते हैं, उल्टी करने से भी तुरंत पित्त मुक्त हो जाता है। और फिर अपनी औषधि हैं, सर्वकल्प क्वाथ, एसिडोग्रिट, मुक्ता शुक्ति मोती पिष्टी, फिर एसिडिटी ठीक, तो यही। और फिर गैस की प्रॉब्लम भी ठीक, लीवर खराब होने से फिर गैस भी बहुत बनने लगती है, पेट फूलने लगता है, सूजने लगता है।
तो ये चीजें हम घर पे कर सकते हैं कि नहीं? घर पे कर सकते हैं। कुंजल क्रिया भी कर सकते हैं सुबह सुबह, जिनको ज्यादा पित्त बनता है, कफ बनता है, कफ के लिए और पित्त के लिए। कुंजल क्रिया जानते हैं? वमन, वमन करते हैं, वमन वमन, पानी पी करके उल्टी करते हैं, आगे झुक करके सब कचरा निकल जाता है। और फिर इसी प्रकार चर्म रोगों से बच जाते हैं हम, अगर लीवर ठीक है, पित्त ज्यादा नहीं बनेगा, लिमिटेड बनेगा। नहीं तो पित्त का रोग फिर चमड़ी को खराब कर देता है, खून को खराब करता है। खून खराब है तो फिर चमड़ी पे भी उसका असर दिखता है, फोड़े, फुंसी, चर्म रोग, एक्जिमा, सोराइसिस और फिर दांत खात खुजली ऐसे होती रहती है। तो इसलिए अंदर का सिस्टम स्ट्रांग करना है तो अच्छी चीज डालनी है, अच्छी चीज डालेंगे और योग करेंगे तो एनर्जी भी सही से चैनलाइज रहेगी। क्या कहते हैं इसे? हाँ जी, करते हो कपाल भाती तो एक घंटा कराते हैं योगग्राम में, पंद्रह मिनट नहीं कराते, एक घंटा कपाल भाती आराम आराम से करता रहता है। पेट के आसन भी करेगा और कपाल भाती भी करेगा, मंडूक आसन में कपाल भाती करेगा, मूल बंद लगा करके कपाल भाती करेगा, तो उसका मलमूत्र इंद्रियां भी स्ट्रांग रहेंगी। फिर उसको यौन रोग, धातु रोग, एनर्जी नीचे से नहीं निकलेगी, फिर उसकी एनर्जी ऊपर उठेगी, ऊर्ध्वगामी वीर्य बनेगा। पूरा ध्यान भी मूलाधार पर और संकोचन करके अपने मूलाधार का, अनल रीजन का मूल बंद लगा करके। हाँ, पवन मुक्तासन में भी करते हैं ना, ऐसे लेट जाते हैं ऐसे पकड़ के, पवन मुक्तासन में पाद अंगुष्ठ नासा स्पर्शासन, नौका आसन, आपको सब पता है। तो फिर हमारे पेट के सारे अंग स्वस्थ रहते हैं। असर तो पूरे शरीर पर पड़ेगा, लेकिन डायरेक्ट असर पेट पर पड़ रहा है कपालभाति का। शरीर पे, पूरे शरीर पर एक एक अंग पर असर पड़ता है, लेकिन डायरेक्ट हमारे पेट पर पड़ रहा है। मूलाधार, स्वाधिष्ठान और मणिपुर चक्र पर, ये चक्र हमारे सम्यक हो जाएंगे, संतुलित हो जाएंगे। तो अलग अलग आसनों में हम करते हैं, शशक आसन में करते हैं और उत्कट आसन में भी कर सकते हैं। पेट के आसन बहुत ही उत्तम, तो सभी को करने चाहिए, कम से कम तीन चार पेट के आसन। तो ये एक घंटे कम से कम सभी रोगियों को कराया जाता है योगग्राम में।
अपने हर वेलनेस में, और करना ही चाहिए। हाँ, जो स्वस्थ हैं, युवा हैं, वो पंद्रह मिनट भी करेंगे तो मेंटेन रहेगा स्वास्थ्य। लेकिन जिन्होंने कभी नहीं करके अपना स्वास्थ्य पूरा बिगाड़ लिया है तो फिर उन्हें ज़्यादा प्राणायाम की डोज लेनी पड़ेगी, क्योंकि वो पूरे दिन में कुछ और तो कर पाएँगे नहीं, न दुकान में बैठ पाएँगे, न बिजनेस कर पाएँगे, न जॉब कर पाएँगे, क्योंकि उन्हें क्रॉनिक डिजीज हो गया है, बहुत वीकनेस है, लीवर किडनी जिसका फेल है वो कोई काम कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। फिर तो अपना समय किस पे लगाना चाहिए? कपालभाति और अनुलोम विलोम पर। फिर ये नहीं कि सुबह सुबह ही किया बाकी दिन भर छोड़ दिया ना, फिर ये समय भी योग का, फिर योग का समय नहीं देखा जाता, पूरा दिन ही योग का है, सुबह दोपहर शाम, क्योंकि उसे खाना तो थोड़ा सा मिलता है, हल्का मिलता है, वो तो तुरंत पच जाएगा। कपालभाति फिर शुरू किया, योगग्राम में तो ऐसा खाना देते हैं कि एक डेढ़ घंटे में ही पच जाएगा, फिर पेट खाली, कपालभाति करो, खाने के तुरंत बाद नहीं करते कि अभी खाया अभी कर रहा, हाँ इसलिए तो हाँ गरिष्ठ खाना भी खाया है तो चार पाँच घंटे में तो पच जाता है, फिर कर सकते हैं फ्रेश होकर के। एक्यूप्रेशर के साथ कपालभाति कर सकते हैं, भस्त्रिका कपालभाति अनुलोम विलोम ये मुख्य प्राणायाम है। फिर अनुलोम विलोम भी एक घंटा तो सबके लिए कंपलसरी है फिर योगग्राम अपने वेलनेस में। जिनको समस्या है तो फिर उन्हें कहते हैं दिन भर अनुलोम विलोम करो, चार घंटे पाँच घंटे करो, जितना कर सकते हो उतना करो, तब जाके कि तुम्हारा पैरालिसिस, पार्किंसन, एमएनडी ये सब समस्याएँ भी ठीक हो जाएँगी, cancer, hepatitis, liver failure, kidney failure, ये सारी समस्याएँ ठीक हो जाएँगी और तुरंत ठीक होंगी, तुम खुद महसूस करोगे, बताओगे। फिर वो व्यक्ति बताता भी है, हाँ जब मैं आ रहा था तो ज्यादा कांप रहा था, अब मेरा कांपना बंद हो गया, बिना सिंडोपा खाए, बिना स्टेरॉइड्स लिए, बिना एलोपैथी की दवाई मैंने छोड़ दी है, लेकिन फिर भी मेरी शुगर नॉर्मल आ रही है, मेरे को किडनी में सूजन, क्रेटिनिन लेवल मेरा लो हो गया है, शरीर में सूजन कम हो गई है, दर्द कम हो गए, खत्म हो गए। कैसे? योग से। योग और आहार यही है, युक्ताहार विहार से तब योग फायदा करेगा। और योग हमारा फायदा कब नहीं करता है? जब हम खान पान एकदम बिगड़ा हुआ है और हम कभी करते हैं कभी नहीं करते हैं, बस करा देते हैं दूसरों को कि तुम लोग करो, हो गया, और हमने दिया प्रवचन <laughs> और हमने बस दूसरों को बता दिया विधि कि ऐसे ऐसे करते हैं, बाकी तुम जानो अपना, तुम्हारा काम जाने। <laughs> फिर, फिर योग शिक्षक भी बीमार पड़ता है जो केवल सिखाता सिखाता है। तो महाराज जी खुद करते हैं योग, फिर कराते हैं दूसरों को। हम्म हाँ, केवल बोलने बोलने में नहीं लगते, वो पहले खुद अपना पूरा अभ्यास करते हैं फिर कराने आते हैं। तो इस चीज पर ज्यादा फोकस करना है।
और फिर वो भी फिर गड़बड़ है कि एक बार चीज़ें ठीक हुई और फिर हमने योग छोड़ दिया। हाँ, योग छोड़ने की चीज़ नहीं है भाई। छोड़ने की चीज़ तो काम, क्रोध, लोभ, मोह, आलस्य, प्रमाद, ये सब है। हाँ, बुराइयाँ छोड़ने की चीज़ें। योग ही छोड़ दिया, असली अच्छी चीज़ें छोड़ ली, फिर रोग दोबारा आते देर नहीं लगती, फिर डबल स्पीड में आता है। हाँ, अगर व्यक्ति इस अहंकार में हो गया कि मैं तो स्वस्थ हूँ और मैं स्वस्थ हो गया, तो फिर वो अपना धीरे धीरे खान पान बिगाड़ लेता है इसी संतुष्टि में कि मैं स्वस्थ हूँ, और योग करना छोड़ देता है। फिर जितना वो पहले बीमार था उससे डबल बीमार पड़ता है और फिर उभरने में नानी याद आ जाती है और फिर वो मरता है भयंकर। हाँ, तो इसलिए उसे हमेशा अलर्ट रहना चाहिए, सजग जागरूक रहना चाहिए कि भाई बड़ी मुश्किल से स्वास्थ्य पाया है, अब I have to maintain it, मैं इसे मेंटेन करूंगा कंटिन्यूअस। हाँ, छोड़ना नहीं और गलत चीज पकड़ना नहीं, नहीं फिर से फास्ट फूड शुरू कर दिया, बाहर का खाना शुरू कर दिया, तो फिर गड़बड़ हो जाती है ज़्यादा, फिर संभाले नहीं संभलती हैं। और इसी तरह कफ के रोग भी बड़े परेशान करते हैं, छाती में, गले में, सर पे कफ। कफ का ऊपर ये वाला पार्ट कफ का रहता है, ये वाला पित्त का रहता है पेट, और उसके नीचे वात का क्षेत्र रहता है। तो कफ के लिए फिर कुंजल क्रिया करते हैं। जल नेति जानते हैं? जल नेति एक लोटा आता है, उसको नाक में डालते हैं पानी, जल नेति करते हैं, रबड़ नेति करते हैं, तो तुरंत कफ निकलता है। नस्य, अणु तेल का नस्य या ज्योतिषमती का नस्य करते हैं तो तुरंत कफ निकलता है। व्यायाम करने से कफ निकलता है, तेज तेज भस्त्रिका करने से कफ निकलता है। भस्त्रिका जानते हैं? तेज भस्त्रिका करने से कफ निकलता है। एनर्जी अंदर भर जाती है और मन शांत हो जाता है। करके देख लो चाहे, मन तुरंत शांत हो जाएगा और एनर्जी अंदर भर जाएगी। चलो एक मिनट तक, है? एक मिनट तक हम करेंगे। एक मिनट में 120 बार कर लेंगे भस्त्रिका। सीधे बैठकर आंखें बंद, पूरी श्वास लें। एक सेकंड में दो श्वास लो तो 60 सेकंड में 120 श्वास ले लोगे। श्वास लेना फोर्सफुली, पूरी शक्ति लगा करके सांस लेंगे, फोर्सफुली इनहेल। आंखें बंद, गर्दन सीधी, अपने सांसों पर ध्यान दो, दूसरे की सांसों पर नहीं।
पूरा शरीर शिथिल करके पूरा ध्यान अपनी सांसों पर रखें, आँखें बंद करें। सौ बार श्वास लेकर के फिर रुकना। पंद्रह सेकंड और लीजिए पूरे स्पीड में। कमर सीधी रखिए। रिलैक्स, आँखें बंद, कमर सीधी, मौन, शांत, शिथिल, आँखें बंद रखें। क्लोज your eyes और महसूस करें कि शरीर में क्या चेंज आया है, इसे ऑब्जर्व करें कि मेरे शरीर में देखो कितनी प्राण ऊर्जा भर गई है पहले से ज्यादा, और मन शांत हो गया है। अपने आप बिना प्रयास के मन शांत है और शरीर में ऊर्जा है। यही चाहिए, शरीर ऊर्जा से भरा रहे, मन शांति से भरा रहे, तो आत्मा प्रसन्न रहेगी, आनंद में रहेगी। चलिए अब धीरे धीरे आँखें खोलेंगे। तो ये है भस्त्रिका का प्रवाह कि हमारे शरीर के नस नाड़ियों के ब्लॉकेज को खोल देता है। आनंद आया? आनंद आया। और हम दिन में कभी भी ऐसे लो महसूस करें, बैटरी लो हो जाए अगर, और मन में बहुत इधर उधर के विचार परेशान हो जाएँ, तो तेज भस्त्रिका करना चाहिए, क्योंकि शरीर में ऑक्सीजन नहीं पहुँच रही है जितनी पहुंचनी चाहिए, ब्रेन में नहीं पहुँच रही है जितनी पहुंचनी चाहिए, तो इसीलिए डलनेस आ जाती है। ऑक्सीजन को बढ़ा दो, एक मिनट ही तो लगता है सांस लेने में। खूब लंबी श्वास लो कि जितना हमारे 20 बार सांस लेने में सांस जाती है अंदर, उतना हम एक बार में ही खींच लेंगे। भर गई पूरी बाल्टी, पूरे सिलेंडर भरते हैं, फिर ऊपर से नीचे तक फेफड़े भर जाते हैं। हाँ, नहीं तो थोड़ी थोड़ी, बाकी दिन भर तो नहीं करना होता है ऐसे, बस एक मिनट में ही हम चार्ज हो जाते हैं और हमारे पूरे फेफड़ों की एक्सरसाइज हो जाती है। हाँ, नहीं तो आधे से ज्यादा फेफड़े तो चोक रहते हैं, जाम रहते हैं, जहाँ आज तक सांस गई ही नहीं, उन वायुगुच्छ फेल हो गए, पिचक गए, मर गए। वायुगुच्छ एल्वोलीज, जो वायुगुच्छ हमारे फेफड़ों में, तो उनको सक्रिय तो करना है अपने को। ये थोड़ी कि काम चल रहा है बस जी रहे हैं मरे मरे, नहीं, वो अपने को और ज्यादा जीना है ना, अच्छे लेवल पर। क्वालिटी होनी चाहिए, हमारे लंग्स की भी क्वालिटी होनी चाहिए। हाँ, मिले हैं तो हम ऐसे ही ना उसे ग्रांटेड ना मान लें कि अब मिल गए हैं तो फ्री में मिल गए हैं फेफड़े।
अब क्या ख्याल रखना, लीवर किडनी सब फ्री में मिल गया है। तो उनका ख्याल रखना, उनको चलाना है भाई। सौ साल तक अपने को स्वस्थ रहने के लिए भगवान ने यह शरीर दिया है। और उससे ज़्यादा भी ऋषि मुनियों ने जिया है, योग के माध्यम से। हाँ गलत चीज़ मन से ही त्याग दी, वैराग्य लिया और योग के माध्यम से सैकड़ों साल तक की आयु प्राप्त किया। हम सौ साल का तो एक एवरेज होती है ह्यूमन एज। हाँ अगर हम संयम से जिएँगे तो और ज़्यादा भी हो सकता है। असंयम से ही जिएँगे तो फिर तो कोई समय नहीं है मरने का कि हम दवाइयों के सहारे जी रहे हैं, डर डर के वैक्सीन के माध्यम से जी रहे हैं। कितने लोगों को हार्ट अटैक्स हो रहे हैं। सोते सोते, नाचते नाचते, खाते खाते लोग मर रहे हैं क्योंकि ब्लॉकेज अंदर पैदा हो गए हैं। ब्लॉकेज नहीं होंगे, ऑक्सीजन अंदर रहेगी तो कभी कैंसर नहीं होगा जीवन में। परम पूज्य स्वामी जी बार बार इस बात को कहते हैं, कैंसर तभी पनपता है शरीर में, ऑक्सीजन की कमी होती है। ये नहीं कि खाने की कमी से ही आदमी मरता है, ऑक्सीजन तो एक एक सेल का खाना है। ऑक्सीजन सबसे बड़ा आहार है अपना। तो इसलिए उस आहार में भी शक्ति होती है जिसके अंदर प्राण शक्ति है ऑक्सीजन। इसलिए कच्चे आहार में प्राण तत्व रहते हैं। अगर उसी को हम तल भून लेंगे, जला देंगे, तो फिर उसका प्राण शक्ति खत्म हो जाता है। तो आहार के अंदर भी तभी पौष्टिकता है, उसके अंदर यदि प्राण तत्व है तो। केमिकल्स फिर हम ये जो गोलियाँ खाते हैं इसमें प्राण तत्व नहीं रहते। तो इसलिए हाँ बहुत ज्यादा इमरजेंसी है तो हम एलोपैथी का यूज कर सकते हैं एक दो खुराक के लिए, लेकिन ये नहीं कि हम उसका सालों साल कोर्स कर रहे हैं कि हम जब तक जिएँगे बीपी की गोली रोज खाते रहेंगे, डायबिटीज़ की खाते रहेंगे, तो फिर आदमी कभी ठीक नहीं होगा और मरेगा उसी गोली के कारण से ही। तो इसलिए हार्ट ब्लॉकेज नहीं होता जो भस्त्रिका करता है, अनुलोम विलोम करता है और ऐसे ताली बजाता है, उसका पूरा एक्यूप्रेशर हो जाता है। हाँ, एक मिनट तक ताली बजाओ जोर से, हाँ, रुकनी नहीं चाहिए। हाँ, और तेज, हाथ ऊपर करके, और तेज, दस सेकंड और, दस, नौ, गुड, बाय। अब देखो ऊर्जा ताली बजाने से, है ना, आई गर्मी।
गर्मी आ जाती है, रक्त संचार बढ़ जाता है। इसी प्रकार, क्योंकि हमारे हाथों में पूरे एक्यूप्रेशर के पॉइंट्स हैं, हमारे पैरों में भी हैं, इसीलिए तो कहा जाता है नंगे पैर घास पर चलो, मिट्टी पर चलो। हाँ, जो कांसे की कटोरी होती है उसको भी पैर पर घिसते हैं। कांसे की कटोरी पैर के तलवे पर पांच मिनट या दस मिनट घिसी जाए तो उससे भी पैर के सारे रोग, जो झुनझुनी होती है, वेरिकोज वेन्स होती हैं, पैरों में दर्द होता है, कमजोरी के कारण से नसनाड़ियां दर्द करने लगती हैं, तो फिर हमें वो भी हम कर सकते हैं। हाँ, रोज पैरों में हम तेल लगा लें, थोड़ा सा घिस लें उसे, या कांसे की कटोरी, वो पाद अभ्यंग कहते हैं, होता है अपने पित्त मोक्षण नाम से वेलनेस में, घर पे कर सकते हैं, बहुत ही उत्तम चिकित्सा है। विटामिन्स की कमी से फिर कमजोरी के कारण से भी शरीर दर्द करता है। तो विटामिन्स की कमी क्यों होती है? क्योंकि हमने, हम कभी गौमूत्र नहीं लेते हैं, अंकुरित आहार नहीं लेते हैं, कच्चा आहार नहीं लेते हैं, सलाद नहीं लेते हैं, हुम? हाँ, और शरीर में ब्लॉकेज बढ़ा रहे हैं, खैनी तंबाकू खा खा कर पैसा भी जा रहा है, स्वास्थ्य भी जा रहा है, पता नहीं क्यों खा रहे हैं नशे में। तो वो व्यक्ति को नशा करने की आदत नहीं होती है, जरूरत ही नहीं पड़ती है, जो हमेशा आनंद में रहता है। और आनंद में वो रहता है जो सत्संग में रहता है, जो सेवा में रहता है, हाँ, दूसरों की मदद करता है, सहायता करता है, सिखाता है और खुद अच्छी चीजें पढ़ता है, तो फिर वो कभी भी बीमार नहीं होता मानसिक रूप से। जप करता है, जप जप जप, राम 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 राम, जोर जोर से करता है, जीभ से करता है, नहीं चिल्लाने की जरूरत नहीं है। हाँ, राम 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 राम। हाँ, और भगवान राम का ध्यान भी करता है, अपने चित्त में भगवान की छवि देखता है, फोटो देखता है, मूर्ति देखता है, जीवित मूर्ति, चैतन्य मूर्ति, भगवान के हाथों से प्रकाश निकल करके मुझ तक पहुंच रहा है, भगवान के हाथों से प्रकाश निकलकर मुझ तक पहुंच रहा है, भगवान की आंखों से प्रकाश निकलकर मुझको आशीर्वाद दे रहा है, बस। और वो सत्य है, निरंतर भगवान का आशीर्वाद हमें मिल रहा है, लेकिन हमें तो पता चले, हम भूले बैठे हैं उन सब चीजों को, तो बस हमारे भूलने से फिर तो कुछ भी नहीं है, सब खत्म। तो उसको याद मात्र कर लेने से हमें भगवान की प्राप्ति हो जाती है, इच्छा मात्र करने से भगवान का आशीर्वाद, दिव्यता, छोटी छोटी, इससे हमारा ऑरा बढ़ेगा। ऑरा, ऑरा दिखता नहीं पर होता है आदमी का, उसके ऑरे में आने से ही उत्साह आ जाता है, शांति आ जाती है, ज्ञान प्राप्त हो जाता है महापुरुषों के ऑरे से। और जो नकारात्मक ऑरा है उसके पास बैठने से ही सर दर्द, रोग आ जाते हैं, बैक्टीरिया, सारे रोग आ जाते हैं उसके स्पंदन से ही। घर, घर में घुसते ही सर दर्द हो जाता है, क्योंकि ऑरा खराब है वहां रहने वालों का। किसी के घर में जाते ही शांति अनुभव होती है, जहां समाधि स्थल है, किसी महापुरुष ने तपस्या कर रखी है, वहां का ऑरा अच्छा है।
जप करने से हमारा और अच्छा होता है। निश्चित रूप से प्रतिदिन 10 से 15 मिनट भगवान के नाम का जप करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? आए, करना चाहिए, अपने लाभ की बात है। हाँ, भगवान को लाभ नहीं होगा कि हम तुम्हारे नाम का जप कर लिए, अब हमको ये दे देना, हमने तुमको लाभ पहुंचा दिया, करो मत करो। <laughs> हाँ, भगवान को कुछ नहीं है, उसको लाभ, वो आनंद में ही अपने लाभ हमको लेना है, उसके नाम लेकर के। राम से बड़ा राम का नाम, राम से बड़ा है राम का नाम, और सर्वगुण संपन्न है राम का नाम। तुमको जो चाहिए तुम ले सकते हो राम के नाम से, जो चाहिए, जो गुण चाहिए। तो इसलिए हमारा और अच्छा हो और हमारे एक एक सेल को वो नाम पवित्र करेगा, हमारी ऊर्जा ऊपर की तरफ उठेगी। और ध्यान भी अच्छा है, नाम का जप अच्छा है। भले ही हमारा कैसा भी स्वभाव हो, कोई अत्यंत क्रोधी भी हो, कामी भी हो, कोई भी विचार मन में आता हो, नाम नहीं छोड़ना चाहिए बस। कोई भले ही अपने आप को पापी मानता हो, दुष्टात्मा, अधम, निकृष्ट मानता हो, नाम नहीं छोड़ना चाहिए बस। हाँ, क्योंकि उसी के सहारे हम इन सब चीजों से पार हो सकते हैं। हम कैसे भी हों, कैसे भी हों। हाँ, अगर यही छोड़ दिया तो फिर सहारा नहीं है। तो हम कैसे भी हों, ये नहीं कि जब हम धर्मात्मा हो जाएंगे जब नाम जपेंगे, तो हम होंगे कैसे? पहली बात तो हम होंगे ही नहीं कभी जीवन में। <laughs> हम जब सुधर जाएंगे, जब बुरी चीजें छोड़ देंगे, मन एकदम एकाग्र हो जाएगा, जब हम ध्यान और जप और योग करेंगे। नहीं भैया, कभी नहीं होगा। हाँ, हम जैसे भी हैं, जैसे भी हैं, भले ही हम बुरी चीज नहीं छूट रही है हमारे स्वभाव में, आदत में, हम ये काम तो करेंगे, कम से कम, कम से कम करेंगे। जो कम से कम भी नहीं करता है वही नरक में जाता है। तो ये हमें करना है भाई, कम से कम तो करना है, दस मिनट तो करें। और फिर रास्ता और आगे खुलेगा। टॉर्च जितना दिखाती है उतना तो आगे बढ़े, फिर आगे और दिखा देगी, फिर उतना बढ़े, फिर आगे और दिखा देगी, है ना। ये थोड़ी आगे अंधेरा दिख रहा है। अब टॉर्च अपने को करोड़ों किलोमीटर तो दिखाएगी नहीं, दिखाएगी तो पांच मीटर का ही, लेकिन उसी आगे बढ़ते बढ़ते हम सारा रास्ता तय कर लेंगे निश्चित रूप से। और इसी कफ कफ की समस्या होती है तो फिर भी ठंडी चीजें खानी, चिकनी चीजें खानी बंद करनी पड़ेंगी। लेकिन अगर व्यक्ति चिकनी चीजें, ठंडी चीजें खाता रहेगा तो कफ बनता रहेगा, बनता रहेगा। अगर वो मिठाई खाएगा और तला भुना चीज खाता रहेगा तो, तो कफ बनेगा। चिकनाई बंद करनी होगी थोड़े दिन के लिए, थोड़े दिन के लिए परहेज तो करना पड़ेगा। फिर उसको फिर तीखी औषधियां दी जाती हैं, जैसे कि त्रिकुटा है, शीतोपलादी, अपनी ब्रोंकोम है, श्वसारी प्रवाही है, श्वसारी का काढ़ा है, श्वसारी गोल्ड।